नमस्कार दोस्तों मेरे चानल में आपका फिर इस एक बार स्वागत है और दोस्तों फाइनली शोमी की तरब से गलूबर स्टेबल अब्रेट कुछ डियोइस को रोलिंग आउट होना स्टाट हो चुका है और रेडमी नौट 6 Pro डियोइस के लिए देशाते हैं कुछ दिन पिलिसे 11.01-4.0 का ब्रेट रोलिंग आउट होना स्टाट हो गयाथ है और दोस्तो फाइनली आज से देशाते पब्लिक लिए अब रोलिंग आउट होना स्टाट हो चुका है रेडिमी नोट 6 प्रो डिवाइस के लिए तो दोस्तो आज के इस विडियो में हम बात करें वाले फुल रिविव और कुछ फीजर्स के बार में है क्योंकि कापेसरी लोगों ने पोच ता कि इस सबीट के बाद सिस्टेम में कौंको से चेंजेस देखने को मल duckung से चीजों में अपर प्टिमाज़ेश देखने को मल चुका है सारी जानकरी आज के इस विडियो में और दोस्तों कापेसरी लोगों को बस एक ही अप्डेट का इंतजार है जिसका नाम है MIUI 12 और दोस्तों Redmi Note 6 Pro device के लिए MIUI 12 का अप्डेट जरूर देखने को मल जागा बस इंडिया में लॉंच होने दो लॉंच होने को बाद जरूर आपके Redmi Note 6 Pro device में MIUI 12 का अप्डेट देखने को मल जागा तो दोस्तों फिलार के लिए दे सकते हैं 11.054.0 का स्टेबल अप्डेट जो की Android 5-based अप्डेट है मैंने सक्सेस्फिल इंस्टॉल करके रखा है और डिचु के तरफ से दे सकते हैं Android security patch level आपको 5-5 मतलब की 5 मैं का latest security patch level देखने को मल जाता है साथिन दोस्ता system update में चेक अप्डेट में चेक आउट करने के बाद आपको अप्डेटर लोग में दे सकते हैं कि नहीं मिला है सबसे पहले दोस्ता बात करेंगे me share features के बारे में जो features आपको पहले से देखने को मल जाता है लेकिन दोस्ता properly work नहीं करता था लेकिन इस अप्डेट के बाद me share के जो features से सीधा आप गैलरी से photo transfer कर सकते है और system में दे सते जो features आपको properly work करता है इसके बाद दोस्ता बात करेंगे dark mode के अंदर आपको किसी भी प्रकर का changes नहीं है उसके बाद color में दे सते किसी भी प्रकर का changes नहीं है लेकिन दो सब बात करेंगे होम स्क्रीन के अंदर को छोटा सा लेयाउट मतलब की चेंजेस देखने को मिल जाएगा फॉंट में और साथी दो सब बात करेंगे अब ड्रॉर के बारे में करना उसके बात करेंगे सबसे में टॉपी के बारे में जूद की है बैटरी परफार्मंस क्योंकि दोस्त इस अफ्टरी पर्फार्मंस taking को मिल चुका है जाएगा है इस बदीन एडेघं़ करेंगे बात मुझे बैटरी में जो खोबर दो को मलचुकि मेरे जो चार्जींग के टाइम में थोड़ से अपर श्लोऊ हो चुका है उपर से ध़सो जो बैटरी दें के अश्यु है उप भी आपर ज्यादा देखने को मल चुका है लेटिल विल्ट के रपकूर लिपीर के बाद मुझे कापी सरक अप्टेमाजेशन या फिर bait time mode आपको उसको कह सकते है तो दोस्ता उपर की तरफ से देशाते है notification panel में bait time mode का feature देखने को मल जागा, simply आपको उसे उपर click कर देना है click करने बाद simple आपको देख सकते है setting open हो जागे and setting में आपको 3 option देखने को मल जाते है, turn on bait time और उसके बाद best on schedule मतलब कि charging के time है उसके बाद उसे नीचे की दर असे दे सकते हैं आपको off का मतलब की manually off करने का option देखने को मुल जाता है अगर को charging के time beta set करा है मतलब की schedule set कर सकते हैं अगर आपको कुछ order time के लिए पर schedule रखना है तो यह पर order time के लिए भी schedule रख सकते हैं तो इसके बाद बात करेंगे एफ फॉल्ट में कुछ आपको चैंजेस देखने को मिला है या फिर वीडियो में कोई भी चैंजेस फीचेर देखने को नहीं नहीं है लेकिन camera में भी दे सकते किसी भी प्रकार से optimization देखने को नहीं मिला है काफी सरक को lag देखने को मल जागा 10 मिनिट या फिर 15 मिनिट के बाद वीडियो recording करने के बाद उपर से दोसे अबर दे सकते camera setting में किसी भी प्रकार का feature नहीं है वीडियो के से यसा problem हो चुका है तो मुझे comment box में जरूब बता दीजे इसके बाद सब बात करेंगे gallery तो काफी सरे लोगों का पता था कि यह gallery में कोई ने कोई changes देखने को मिल जागा sky clear replacement उसके बाद pop-out camera तो किसी भी प्रकार से sky clear उसके बाद filters में कोई भी changes देखने को नहीं मिलते हैं तो हो सकता कि MIUI 12 या फिर कोई भी update के बाद Redmi Note 6 Pro में gallery में कोई भी changes देखने को नहीं मिलेंगे बागे सरे-सरे features है जैसे कि मीशियर का features है उसके बाद printer का सब कुछ आपको feature देखने को मजाता है gallery में बस आपको sky clear का जो feature है वो अभी तक देखने को नहीं मिला है और अगर आपको MIUI 12 के सरे-सरे features अपने Redmi Note 6 Pro में enable करना है तो जैसे कि मैंने कहा था कि आपको telegram group दिया है telegram group में आई है सब कुछ आपको apk file देखने की मिल जाएगी आप आसानी से सरे-सरे features Redmi Note 6 Pro में enable कर सकते है इसके बाद दो सब बात करने के कापेसरी लोगों के मुझे questions आते हैं कि Redmi Note 6 Pro device के लिए Android 10 का update मिलेगा कि नहीं मिलेगा तो दोस्तो Redmi Note 6 Pro device के लिए Android 10 का update नहीं मिलेगा कापेसरी लोगों के questions थे तो MIUI 12 का update ज़रूब मिल जगा लेकिन Android 10 का update नहीं मिलेगा क्योंकि supportable device नहीं है तो दोस्तो आज के सरे में बस इतना ही इस वीडियो को लाइक कीज़े शेर कीज़े अपनी दोस्तों के साथ एंड फिर मिलेंगी कुछ ऐसे इंटरेस्टेंग वीडियो के साथ तब तक के लिए थैंक यू बबाई टेक केर